नमस्कार। आज आपके लिए गंगा मैया तीसरा वाला पार्ट से एक शब्द या वाक्यांश में उत्तर लिखिए। गंगा मैया के लेखककार हैं डॉक्टर बरसाने लाल चतुर्वेदी। आज हम एक अंक वाले प्रश्न के आधार पर चर्चा कर रहे हैं। एक शब्द या वाक्यांश या वाक्य में उत्तर लिखिए। लेखक ने किन से साक्षात्कार किया, साक्षात्कार लिया है? लेखक ने Ganga Maiya se shasak kar लिया है। लेखक मकर संक्रांति के दिन कहाँ थे? लेखक मकर संक्रांति के दिन इलाहाबाद में थे। माँ कहाँ विराज रही थी? माँ मंदिर में विराज रही थी। माँ के चेहरे पर क्या थी? माँ के चेहरे पर उदासी थी। किसका संकट चर्चा का विषय बना हुआ है? चरित्र का संकट चर्चा का विषय बना हुआ है। गंगा मैया ने सत्या को क्या कहा है? गंगा मैया ने सत्या को निर्भय कहा है। किसका व्यापारीकरण हो रहा है? धर्म का व्यापारीकरण हो रहा है। असली झगड़ा किसके बारे में है? असली झगड़ा कुर्सी के बारे में है। मनुष्य के कुकर्मों पर कौन हंसने लगे हैं? मनुष्य के कुकर्मों पर पशु पक्षी भी हंसने लगे हैं। यहाँ पर 1 मार्क्स के जो प्रश्न उत्तर देकर हैं उसमें मेन आंसर को आपको अंडरलाइन किया गया है, उस पर ध्यान दीजिए। 2 टू 3 टाइम क्वेश्चन लिखकर 5 टू 6 टाइम या 10 टाइम उसको आंसर को लिख लिख कर प्रैक्टिस कीजिए, ताकि आपको ये आंसर प्रश्न देखते मान ही ये आंसर आपको आ जाए, उत्तर आ जाए। तो लिखेंगे तो इसके एक एक अंक है। पहले में, पहले वाले प्रश्न में गंगा मैया, दूसरे वाले प्रश्न का उत्तर है इलाहाबाद, ई है, कुछ लोग हा लिखते हैं, ई है। तीसरा वाला मंदिर, माँ के ऊपर अम की मात्रा, दा को पहली वाली ई की मात्रा, फिर रा, मंदिर। चौथा में उदासी, पहला वाला वो दा के पास में आ की मात्रा, सा को दूसरी वाली ई की मात्रा, उदासी। चौथा, पांचवा चरित्र, चा रा को पहले वाली ई की मात्रा, फिर त्रा, चरित्र।
सिक्स वन निर्भय। ना को पहली वाली ई की मात्रा, भा को रा की मात्रा, ऐसा आएगी ए की मात्रा आपके दाहिने तरफ मुड़ेगी तो वो रा की मात्रा, जैसे धर्म में रा की मात्रा है वैसे ही भा के ऊपर रा की मात्रा है। रा की मात्रा ऊपर भी आ सकती है, कभी नीचे भी आ सकती है। अब ये जो मात्रा आकर है वो रा की मात्रा, निर भा को रा की मात्रा पास में या निर्भय। नेक्स्ट सातवां धर्म। अब धा और माँ के ऊपर रा की मात्रा आकर है, जैसे भा के ऊपर रा की मात्रा आकर है वैसे ही माँ के ऊपर रा की मात्रा आकर है धर्म। आठवां कुर्सी। का को ऊ की मात्रा, सा को दूसरी वाली ई की मात्रा और फिर उसी के पास में रा की मात्रा छोटी सी मुड़ी गई है, वो कुर्सी। नेक्स्ट पशु पक्षी। पा शा है, शा ना ऐसे वाली चीज़ों के पास में आ की मात्रा रहती है तो आप दूसरी वाली आ की मात्रा लिखकर शु नहीं बना सकते, डायरेक्ट पा शा को ऊ की मात्रा पशु। नेक्स्ट पक्षी, क्षत्रिया करके वर्ड्स आता है, शत्रज्ञ, वैसा शा लिखकर उसे दूसरी वाली ई की मात्रा लिखना है, पक्षी। दसवां प्रश्न है, गंगा मैया ने किसे सर्वशक्तिमान कहा है? गंगा मैया ने प्रकृति को सर्वशक्तिमान कहा है। पुनः उत्थान की किरणें कब फूटती हैं? पतन की पराकाष्ठा हो जाती है, पुनः उत्थान की किरणें फूटती हैं। अब यहाँ पर प्रकृति, पा को देखो इस तरह से रा की मात्रा आती है, प्रा, का को रू की मात्रा सी की तरह मोड़ना है, ता को पहली वाली ई की मात्रा प्रकृति। अब यहाँ पर पतन, प ता ना पतन, का ई की पराकाष्ठा, प रा आ रा परा, का के पास में आ की मात्रा, आधा वाला श, ठा, ठा के पास में आ की मात्रा, पराकाष्ठा होती है, हो जाने पर पुनः उत्थान की किरणें फूटती है। ये आपके लिए गंगा मैया से दस ही प्रश्न दिया गया है, आपको थोड़ा थोड़ा करके दिया जा रहा है। डेली अगर आपने प्रैक्टिस किया तो परीक्षा में सफलता आपके हाथ में है। यहाँ को समाप्त करते हैं। धन्यवाद।